तो आगे बढ़ेंगे जहाँ पर लखनाव में कोरोना के नए वेरियंट से दुनिया फर में दहशत का माहुल बनागे हैं 24 गंटे अब निक्रानी रहेगी वेरियंट की जांच की जाएगी तो बड़ी जानकारी आपको उतार है जहाँ पर कोरोना के नए वेरियंट से जगा जगा पर दहशत का माहुल है और अमोसी एपोर्ट पर 24 गंटे नए वेरियंट की जांच की चायकी तो विदेशों से आने वाले व्यक्तियों की आर्टे पीसिया स्कैनिंग बहदी जादा जरूरी है नए वेरियंट के असर को देखते हुए चो आर्टी में तैनात कर दी गई और 15 दिनों में बहाँ से आए व्यक्तियों की भी अब जांच की जाएगी तो बड़ी जानकारी जहां पर कोरोना वाइरस के नए वेरियंट को देखते हुए प्रश्रासन चो है अलट मोड पर है और कोरोना के नए वेरियंट से दुनिया भर में दहश्यत फैला हुआ है अब उसी एरिपोर्ट पर 24 गंटे निगरानी के बात कही गई है नए वेरियंट की जांच की जाएगी विदेशों से आने वाले व्यक्तियों की आतेपी स्कैनिंग अब मेंडिट्री करती है क्या है नए वेरियंट के असर को देखते हुए च्वार टी में गठित कर दी माहल है और हम उसी एरिपोर्ट पर 24 गंटे अब नए वेरियंट की जांच की जाएगी विदेशों से आने वाले व्यक्तियों की आतेपी स्कैनिंग भी जरूरी और नए वेरियंट के असर को देखते हुए चार्टी में तनात कर दी गई है तो बड़ी जानकारी आपको बत पूरे देश भर में देशवत का महौल है और इसमें तमाम गाइडलेंस जो है नए वेरियंट को लेकर जारी करती गई है फिलाल क्या कुछ अपडेट है अगर उत्तरप्रदेश की बात की जाए तो जी बिल्कुल आपको बताना चाहूंगी उमी क्रोन नाम का जो एक नया वेरियंट आया है फिलाल उससे कही न कहीं लोगों में दैशत जरूर मची है क्योंकि दक्षड अफरीका से आए दो लोग बेंगलुरू में जिन्होंने लांच किया था वो भी पॉस्टिव मिले थे अब फिलाल जो 44 लोग उनकी चपेट में आये हैं उस पर उनके भी जो सैंपल से उनको भेज दिया गया है फिलाल यह काफी घातक है और अगर मैं बात करूँ एरपोर्ट की तो एरपोर्ट पर भी चाह टीमों को गजट कर दिया गया है जो 24 घंटे निगरानी रखेंगी य हाला कि विग्यानी के रहे हैं घातक नहीं है और जिन्हों ने जो डोजस ले रखी हैं उनके लिए इतना प्रॉबलम नहीं करेगा लेकिन फिर भी एक चिंता की बात जरूर है और अगर मैं बात करूं उत्तरप्रदेश सरकार की तो फिलाल लगतार डीजी हेल्थ हैं और सी हमें मिली थी कि नौ से चार बजे तक के जितने भी शहरी और ग्रामीर एरिया हैं वहां के लोगों को जिन्होंने सेकेंड डोस नहीं लिया उनको भी जल्दी से जल्दी वैक्सिनेट करें तो फिलाल सरकार अपनी तरीके से पूरी कोशिश कर रही है अब लोगों को भी सद बना है क्योंकि लगातार जो फ्लाइट्स हैं वो भी कैंसल हो रही है तो फिलाल एक दिसंबर से यह जो नया रूल है यह बनने वाला है और उत्तर प्रदेश की योगी सरकार भी अगले आने वाले 24 घंटे में इसको लेकर के जो नहीं मीटिंग करेगी और फिलाल जो रूल कर दिया गया है ऐसा ही कुछ क्या जो लोग बाहरी प्रदेश से प्रदेश में आ रहे हैं देश में आ रहे तो ऐसे में क्या उनके लिए भी ऐसा कुछ गाइडलेंज चाहूंगी कि 15 दिसंबर से जो इंटरनाशनल फ्लाइट्स है वो चालू करने का एलान किया था सरकार न लेकिन अब क्योंकि जो भी ये वाइरस ओमिक्रोम नाम का वाइरस नया वेरियंट जो जनरेट हुआ है इसको चलते हुए अब सरकार ने दुबारा से इस पे सोच विचार करने के लिए लोगों से जो मीटिंग सी है कि वेदर वो 15 दिसंबर से ये फ्लाइट शुरू करे न बाकी पीसियार पहले रेपोर्ट नेगटिव रखना ज़रूरी नहीं होता था क्योंकि जब दो वाक्सिन डौन उन डवाज़्स ले यही सफिक ता लेकिन अब आटी पीसियार रिपोर्ट के साथ साथ नेगटिव रिपोर्ट भी अपलोड करना जरूरी है साथ ही 15 दिन की तो ये एक जिंदा का सबब जरूर बना है, हाला कि विशेशा की यही कह रहे है कि जो वैक्सीन है, जो दवा है, इसका इलाज है, लेकिन फिर भी साफधानी बरतनी जादा जरूरी है, क्योंकि अभी फेस्टिवल्स आएंगे, न्यू यर आएगा, तो फिर भी बढ़ने के च क्या मैं आएटू क्या है.